hello dosto, welcome to richyogvlogs। कैसे हो आप सब? मैं रीचा आप सभी का मोस्ट वेलकम करती हूँ। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके साथ एक ऑयल का रिव्यू शेयर करने वाली हूँ। रिव्यू मीन्स उसके कितने सारे फ़ायदे हैं वो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। जिस ऑयल के बारे में मैं बात करूँगी वो ऑयल ना एक चमत्कारी ऑयल है और बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद ऑयल है। बहुत सालों से वो चला आ रहा है और जो पहले के लोग थे, जैसे कि जो पहले के दादी दादा और वो लोग थे, वो लोग इस ऑयल को बहुत ज़्यादा यूज़ करते थे। आज के टाइम में जो भी प्रोडक्ट्स आने लग गए हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट्स आते हैं हेयर के लिए, फेस के लिए, बट तब के टाइम में यही ऑयल एक था कि सब लोग यूज़ करते थे और सबके घर में ये ऑयल अवेलेबल रहता था। एकदम कॉमन ऑयल था। आज के टाइम में हो सकता है किसी के घर में ना मिले, बट मोस्टली सबके घर में ये मिल ही जाता है। तो चलिए बात करते हैं कि कौन सा ऑयल है, मैं आपको दिखा देती हूँ। तो वो ऑयल है पैराशूट coconut oil और ये एडवांस ऑयल है, एलोवेरा है इसमें और कोकोनट hair oil है। तो आज हम इसके बारे में बात करेंगे, आपको ढेर सारे फ़ायदे बताने वाली हूँ और रिलेटेड हम आज फेस के बारे में बात करेंगे, हमें इसे फेस पे कैसे अप्लाई करना है, क्यों अप्लाई करना है, ये सारी बातें करेंगे। आज हम इस वीडियो में सिर्फ फेस के ऊपर बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने के पहले आप मेरे चैनल पे नए आए हो, फर्स्ट टाइम देख रहे हो, तो प्लीज़ मेक श्योर लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे चैनल को और हमारी फैमिली का एक हिस्सा बन जाइएगा। वेलकम है आपका हमारे चैनल पे और प्लीज़ लाइक करिएगा दोस्तों। और ये वीडियो अच्छी लगी तो मेक श्योर शेयर करना। जो भी मैं रिव्यू आज इस ऑयल के बारे में बताने वाली हूँ, जो भी मैं आपको फ़ायदे बताने वाली हूँ, ये हॉनेस्ट रिव्यू, हॉनेस्ट मैं आपके साथ शेयर करूँगी। आ, जो सही बात होगी मैं आपको वही बताऊँगी। तो ट्रस्ट मी, ये ऑयल बेस्ट ऑयल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं आपको पहले ही बता दिया था कि ये ऑयल बहुत दिनों से चले आ रहा है, मीन्स ये तो न्यू निकला, एलोवेरा वाला रिसेंटली आया है, बट जो हमारे पास पैराशूट का ऑयल था वो ऑयल भी बेस्ट है। आप वो ऑयल भी यूज़ कर सकते हो या आप ये ऑयल भी यूज़ कर सकते हो। मैंने ये ऑयल को, मैं पहले तो वही ऑयल यूज़ करती थी, बट मैंने ये ऑयल क्यों चूज़ किया, क्योंकि इसमें एलोवेरा भी है। एलोवेरा कितना फ़ायदेमंद है आप सभी को पता होगा, तो हमारे स्किन के लिए, हमारे हेयर्स के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो दोनों साथ में तो सोने पे सुहागा ना, इस वजह से मैं इस ऑयल को अब यूज़ करने लगी हूँ। और पहले से ही हमारी मम्मी मम्मी की मम्मी सब लोग हेयर्स पे, face पे यही ऑयल यूज़ करते थे। अभी ही सब लोग क्रीम यूज़ करने लग गए हैं, बट पहले तो लोग यही ऑयल यूज़ करते थे। तो चलिए अब इसके फ़ायदे देखते हैं। ये नारियल तेल आपको इजीली मार्केट में अवेलेबल हो जाता है और सबके घर में भी अब मिल ही जाता है ये ऑयल, तो आप ये परचेस कर सकते हो और आप परचेस करिए। जो यूज़ नहीं करते हैं तो प्लीज़ इसको इसको परचेस करिए और यूज़ करके देखिए। फिक्स है, हंड्रेड परसेंट गारंटी की ये ऑयल मस्त है। मस्त मीन्स बहुत ही अच्छा ऑयल है। नारियल तेल में हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छी प्रॉपर्टीज़ होती है और नारियल तेल हमारी जो स्किन ड्राइनेस होती है, जो स्किन ड्राई हो जाती है, उसको मॉइस्चराइज़ करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। तो ये नारियल तेल हमारे फेस के लिए, ओवरऑल फेस के लिए बेस्ट है। ये और इस नारियल तेल को यूज़ करके जो हमारी स्किन है वो ग्लो करने लग जाती है और जिसकी भी डार्क स्किन होगी उन्होंने ये यूज़ करना चाहिए। इसे यूज़ करने के बाद आपकी स्किन धीरे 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 लाइट होने लग जाएगी और ग्लो करने लग जाएगी। प्लस हमारी जो स्किन होती है ना वो ड्राई के साथ रूखी सूखी एकदम हो जाती है, मीन्स पैचेस पड़ जाते हैं और जो ठंडी में तो बहुत ज़्यादा पैचेस होते हैं, तो तभी भी आप इसके दो या तीन ड्रॉप्स लेके आप उसे ऐसे ऐसे डैप डैप करके अप्लाई कर सकते हो। करने के बाद आपकी जो स्किन है ना वो सॉफ्ट हो जाएगी, लाइटन हो जाएगी, तो आप इसे यूज़ कर सकते हो। प्लस ये जो सेंसिटिव स्किन होती है जिसकी, उन्होंने भी इस नारियल तेल को यूज़ करना चाहिए। सेंसिटिव स्किन के लिए तो ये रामबाण उपाय है, तो इसे आप यूज़ करके देखिए। नॉर्मल स्किन वाले तो कोई भी प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं, ड्राई स्किन वालों ने भी ये यूज़ करना चाहिए। मतलब ये इसमें आपको coconut oil 50% मिलेगा और जो एलोवेरा एक्सट्रैक्ट है इसमें 49.8% मिलेगा। दोस्तों मैं आपको एक बात बता देती हूँ, किसी के भी फेस पे इन्फेक्शन हो तो उसने नारियल का तेल यूज़ करना चाहिए। नारियल के तेल के यूज़ से उनका जो इन्फेक्शन है वो बहुत अच्छा हो जाएगा। धीरे धीरे करके होगा बट पक्का वो अच्छा हो जाएगा और ना ही इसलिए आपकी जो स्किन है वो लाइट हो जाएगी और ब्राइट हो जाएगी। अब इसके अब यूजेस बताऊंगी मैं आपको कि इसे कैसे यूज़ करना है। तो इसे हमें एज अ की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। सोने के पहले आप फेस को वॉश कर ले। फेस को वॉश करने के बाद इसके टू या थ्री ड्रॉप्स लेके आपको जहाँ पे भी एक्ने हैं, हाँ दोस्तों एक्ने करने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है ये तेल। तो आपके एक्ने होंगे तो वहाँ पे आपने ड्रॉप्स के ऐसे डैप करके लगा लेना है। पूरे फेस पे आपको अप्लाई नहीं करना है। जहाँ पे भी आपको एक्ने हैं, डार्क सर्कल है, तो वहाँ पे आपने अप्लाई करना है। तो ऐसे ही आपने अप्लाई करना है, पूरे फेस पे आपको नहीं रगड़ना है। तो उसे अप्लाई करके आपने ओवरनाइट छोड़ देना है। मॉर्निंग में उठने के बाद आपने वॉश कर लेना है फेस को। जो रिज़ल्ट है आपको टेन या फिफ्टीन डेज़ में मिल जाएगा और आपको यकीन ही नहीं होगा कि आपके जो एक्ने हैं, डार्क सर्कल है, वो रिमूव हो चुके हैं। तो ये ऑयल मस्ट है, ये ऑयल आप यूज़ करके देखिए और दिन में भी यूज़ कर सकते हो या आप जब मेकअप कर रहे हो उसके पहले भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। इसे फुल face पे नहीं अप्लाई करना है, इसे सिर्फ डैप करना है, डैप डैप करते हुए इसे अप्लाई करना है। यूज़ मैंने बताया आपको, सेकेंड यूज़ बताती हूँ। तो इसका जो सेकेंड यूज़ है वो स्क्रबर का काम करेगा। स्क्रबर, हाँ जी, स्क्रबर का काम भी coconut oil करेगा। तो इंग्रेडिएंट आपको लेना है शुगर, शक्कर। शक्कर में बहुत अच्छी प्रॉपर्टीज़ होती है, अपनी स्किन के लिए ब्राइटन लाइटन कर देता है। तो आपको शुगर ले लेनी है। शुगर आपने अगर आपको एक टेबल स्पून लेना है, स्मॉल टेबल स्पून, और इसके ड्रॉप्स लेना है और दोनों को मिक्स करके आपको स्क्रब करना है अपने फेस पे। तो ज़्यादा आपको हार्शली नहीं करना है, एकदम सॉफ्ट से आपको स्क्रब करना है। टू या थ्री मिनट्स आपको स्क्रब करना है, उसके बाद वार्म वाटर से आपको वॉश कर लेना है। आप देखोगे बहुत ही अच्छा ग्लो करने लगेगा आपका फेस। तो आपको इस तरह से भी आप इसे अप्लाई कर सकते हो। थर्ड यूज़ बताने वाली हूँ इसके coconut oil के। इस coconut oil को हमें थ्री या फोर ड्रॉप्स ले लेना है। उसमें हमें हनी मिक्स करना है। हनी दोनों, हनी एंड coconut oil को दोनों को मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद जहाँ पे हमको एक्ने हैं, जहाँ पे हमको डार्क स्पॉट है, वहाँ पे हमें अप्लाई करना है, डैप करके अप्लाई करना है। उसके बाद आपको छोड़ देना है। एक आप वन टू आवर भी छोड़ दोगे, आप घर में हो आराम से, आपको कोई काम नहीं है, बाहर नहीं जाना, तो आपको उसको उसको छोड़ देना है। छोड़ने के बाद उस टू या थ्री आवर्स के बाद आपको वॉश कर सकते हो। ऐसे आप फिफ्टीन या ट्वेंटी डेज़ भी करोगे तो भी आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा। अब मैं आपको फोर्थ यूज़ बताती हूँ। फोर्थ यूज़ एक वो आपने सुना ही होगा, ऑयल एंड कपूर। एक कपूर की गोली एंड ऑयल दो थोड़ा सा गर्म कर लोगे, उसमें आप आ, वो कपूर की एक गोली डालोगे और उसको मिक्स कर लोगे। उसे मिक्स करने के बाद आपको जहाँ पे भी एक्ने हैं, डार्क स्पॉट है, वहाँ पे आपको अप्लाई करना है। सिर्फ ऐसे ही अप्लाई करना है, आपको उसको रगड़ना नहीं है, क्योंकि आप रगड़ोगे ना तो फिर आपका जो एक्ने वो फैल जाएगा। वो उसकी बहुत ज़्यादा आपने केयर करनी है। पेस्ट अप्लाई करोगे उसे आपने बहुत केयरफुली अप्लाई करना है, क्योंकि वो कहीं भी फैल जाएगा तो आपको वहाँ पे भी एक्ने आने लग जाएंगे। इस वजह से आपने केयरफुली उसे अप्लाई करना है। आप मेकअप कर रहे हो, मेकअप करने के बाद आप मेकअप रिमूव तो करते हो, तो मेकअप रिमूवर का काम ये ऑयल बहुत ही अच्छी तरीके से करता है।
आपने क्या करना है, अपने कॉटन पैड ले लेना है, उस पर ऑयल डाल देना है। ऑयल डालने के बाद आप मेकअप उससे रिमूव कर सकते हो। बहुत ही नाइसली आपका मेकअप रिमूव हो जाएगा। आप इस हैक को ज़रूर करके देखिएगा। आप अप्लाई करोगे, इसके बाद थोड़ा भी मेकअप बचा होगा तो आप थोड़ा सा ड्रॉप लेके आपने अच्छे से इसे मसाज करते हुए अपना मेकअप रिमूव करना है। इसके बाद आपने वाइप्स ले लेना है और वाइप आउट कर लेना है। बहुत ही नाइसली आपका मेकअप रिमूव हो जाएगा। इसके बाद आप फेस वॉश कर सकते हो और आपकी स्किन हाइड्रेट हो जाएगी। तो ये हैक ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। और फेस के लिए तो ये रामबाण उपाय है और जो सुंदरता पाना चाहता है, जो सुंदर होना चाहता है, उसने ज़रूर ये coconut oil यूज़ करके देखना चाहिए। उसको अपनी स्किन ब्राइटन चाहिए, लाइटन चाहिए और सॉफ्ट होनी चाहिए, तो उसने ये coconut oil ज़रूर यूज़ करना चाहिए। मेरी बात मानते हुए आपने ये coconut oil यूज़ करना चाहिए और ये आपको हैक अच्छा लग गया हो। और हाँ दोस्तों, एक और बात, आपने पूरे face pe अप्लाई नहीं करना है। जहाँ पे भी आपको एक्ने लग रहा है, जहाँ पे भी आपको डार्क स्पॉट लग रहे हैं, वहाँ पे ही आपने अप्लाई करना है। पूरे face pe अप्लाई करके ओवरनाइट नहीं छोड़ना है। और जिसकी भी ऑयली स्किन है वो भी इस ऑयल को यूज़ कर सकते हैं बिना टेंशन। जब आप मेकअप रिमूव करने के बाद ऑयल लगाओगे, इसके बाद आपने फेस वॉश बहुत ही अच्छी तरीके से फेस वॉश करना है। जो आपने ऑयल लगाया होगा वो आपने अच्छे से रिमूव करना है और आपके face pe कोई भी ऑयल रहना नहीं चाहिए। उसके बाद आप मॉइस्चराइज़र लगा सकते हो। और हाँ दोस्तों, ये मॉइस्चराइज़र का काम भी बहुत अच्छी तरीके से करता है। अब स्किन की बात तो मैंने फेस फेस की स्किन की बात की, आप इसे मॉइस्चराइज़र भी अप्लाई कर सकते हो। मीन्स आप हैंड्स पे लगा सकते हो, जो रूखे रूखे हैंड्स होते हैं, जैसे जैसे यहाँ पे ब्लैक हो जाता है, बहुत लोगों का मैंने देखा है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा ब्लैक होता है, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है वो ब्लैक। तो आप इसे यहाँ पे ऑयल लगा सकते हो बहुत अच्छी तरीके से, ऐसे मसाज करते हुए, और आप पूरे हैंड्स पे लगा सकते हो। जो भी आपकी रूखी त्वचा होगी इससे एकदम अच्छी हो जाएगी। हाँ, coconut oil के साथ आपने टी ट्री ऑयल ज़रूर यूज़ करना चाहिए। उसे दोनों को मिक्स करके अपने पूरे अपने पूरे हैंड पे या बॉडी पे भी अप्लाई कर सकते हो। तो ये हैक ज़रूर यूज़ करके देखिएगा और आपको यकीन नहीं होगा, ये coconut oil मैं अपने बेबी के ऊपर भी यूज़ करती हूँ। मीन्स उसके मसाज के लिए मैं ये ऑयल यूज़ करती हूँ और उसके हेयर्स के लिए भी मैं यही ऑयल यूज़ करती हूँ। मसाज के लिए मैं यही ऑयल प्रेफर करती हूँ क्योंकि ये ऑयल बहुत ही अच्छा है, उसकी स्किन भी सॉफ्ट हो जाती है। मुझे बहुत पसंद है ये ऑयल।
तो ये ऑयल आप ज़रूर यूज़ करके देखिएगा और अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। और जिसने भी मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो मेक श्योर फॉलो करो, और जो नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो के साथ मैं आपके साथ हमेशा मिलती रहूँगी और आप भी मुझे सपोर्ट करते रहिए और मैं आपके लिए ऐसी हेल्पफुल वीडियोस लाती रहूँगी और ऑनेस्ट बातें बताऊँगी। मैं यहाँ पे आपको कोई भी गलत बात नहीं बताने वाली, क्योंकि आपको नुकसान होगा तो मुझे नुकसान है, आपको फ़ायदा है तो मुझे फ़ायदा है। जो मैं यूज़ करती हूँ मुझे फ़ायदेमंद है, मैं वही आपको बताऊँगी। तो ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेक श्योर लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए अब मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.